Hello guys and welcome back to my channel Anupriya. Guys आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक ऐसी फेस रेमेडी जिसे यूज़ करने के बाद आपको पार्लर का महंगा वाला facial करवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ गाइस, बहुत सी बार ऐसा होता है कि हम लोग पार्लर का महंगा महंगा facial करवाते हैं लेकिन हमें कोई भी रिजल्ट नहीं मिलता और उससे हमारी स्किन और भी ज़्यादा काली हो जाती है और भी ज़्यादा रिएक्शन हो जाता है। सो, इसीलिए मैं आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक बिल्कुल नेचुरल रेमेडी आपके फेस के लिए। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने यूज़ की है घर की मुल्तानी मिट्टी, आप चाहें तो मार्केट वाली भी ले सकते हैं। अब मैंने ली है a pinch of turmeric powder and मैं ले रही हूँ one teaspoon rose water. Then मैंने इसमें यूज़ किया है एलोवेरा जेल। मैं यूज़ कर रही हूँ पतंजलि का एलोवेरा जेल। अगर आपके पास कोई दूसरे ब्रांड का हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। सो, मैंने थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले लिया है एंड मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून वाटर। वाटर आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी हमें लिक्विड ही रखनी है। अब मैं इसे एक स्पून की हेल्प से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। गाइस इससे आपके जो फेस पे दाग धब्बे हो जाते हैं, जो आपके फेस पे रफनेस आ जाती है या आपके फेस पे एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है, स्कार्स की प्रॉब्लम्स होती है, रिंकल्स की प्रॉब्लम्स होती है, ये सभी रिमूव होती है। इस face pack को आपको फाइव मिनट्स के लिए रहने देना है। देन फाइव मिनट्स के बाद आपको इसे यूज़ करना है अपने फेस पे। सबसे पहले आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश करना है, देन आपको इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। इसे आप अपने नेक एरिया पे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके नेक एरिया की जो डार्कनेस होती है, सन टैन होता है, उसे भी रिमूव करेगा। गाइस ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होता है क्योंकि इस पर हमने मुल्तानी मिट्टी ऐड की है जो कि हमारे सन टैन को, सनबर्न को भी ये रिमूव करती है, हमारे चेहरे के कालेपन को निकालती है। हमने इसमें एलोवेरा जेल ऐड किया है, ये हमारे स्किन को स्मूथ बनाता है, ग्लोई बनाता है और साथ ही साथ हमारे स्किन को नेचुरल ग्लो भी देता है। मैंने इसमें रोज़ वाटर भी ऐड किया है जिससे कि ये हमारी स्किन के डार्क स्पॉट को, डार्क सर्कल्स को, रिंकल्स को और जो एजनिंग हो जाती है हमारी स्किन उसे भी ये रिमूव करेगा। ये हमारे स्किन को स्मूथर बनाएगा, लाइटियर बनाएगा, ब्राइटर बनाएगा। गाइस इसे आप ज़रूर से ट्राई करें। इसे वीक में आपको दो बार ज़रूर ट्राई करना है जिससे कि आपको बेस्ट रिजल्ट देगा। आपकी जो नेक एरिया पे जो डार्कनेस हो जाती है ये उसे भी रिमूव करेगा, डार्क स्किन को रिमूव करेगा, आपके फेस को ये रेडिएंट बनाएगा और आपके फेस की स्किन कॉम्प्लेक्शन को भी ये सही करेगा। इसे आप ज़रूर से ट्राई करें, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ आप ज़रूर शेयर करें। इसे आपको 15 टू 20 मिनट्स ड्राई होने देना है एंड देन आपको इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है।
एंड अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो कर लीजिए, आपके लिए मैं न्यू लेटेस्ट अपडेट ऐसे ही लाती रहूँगी। सो गाइस, मेरा फेस ड्राई होने के बाद मैंने इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था। आप देख सकते हैं मेरी स्किन बिल्कुल ग्लोई, लाइटर एंड ब्राइटर हो चुकी है, ये स्मूदर भी हो चुकी है। सो गाइस, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।